बिस्मिल्ला रर्रह्मान रर्हीम अस्सलाम अलेकम दोस्तों मैं इसरार बेनिफिट्स फॉर आल पीपल्स यूट्यूब चैनल में फिर से आपका एक बर स्वागत है दोस्तों आज यह देखे आरों आया है और इसमें फ्लो वाटर और जो वेस्टेज वाटर दोनों काफी कम ऑधी देखते हैं कि इसमें की प्रॉब्लम हो सकती है देखे जो पसको होynnगें है यह सबसे पहले जो इंवाला पाइप है जहांसे पानी इंकरता पाइप को पुछ करके और इसको निकाल लिया और अब इसको उदर से चालू करके देखते हैं कि यह पानी कि इसको अब भूमाने के बाद में यहां देखिए जो यह एस भी है यहां से हम एक पाइप यह वाला पाइप इसका निकाल करका डारेक्ट इंजर्ट करके देखते हैं कि अभी भी पानी आ रहा या नहीं आ रहा है यह देखिए सबसे पहले यह जो इनलेट है एस भी में जो इन करने वाला पाइप है इसको हम बाहर निकाल लेंगे और यहां से देखिए कोई पानी नहीं आ रहा है लेकिन अब हम डायरेक्ट पानी इ चला करने के बाद में देखते हैं यहां पानी आ यहां नहीं आ रहा है अब हमने देखते हैं प्रेशर कहां से नहीं है अब यह देखिए पहले पहले की तरह मैंने पाइप यहीं से इंजर्ट किया है और यहां से जो एस भी में पाइप फिल्टरों से होकर क्या आता है इस पाइप को मैंने बाहर निकाला है और बाहर निकालकर देख रहे हैं तो देखिए इ पानी पर चलाने की वज़े से यह सकता है इसकी बुस्टर कं की प्रेशर हो गई होते हैं तो कि अब संब करसेक्ड और यह ब्रके ढाई कि इसको फूट रहा है कि यह को पाइप निकाल दिया अब इसमें प्रेशर गेज लगाने के बाद में चेक करते हैं यह प्रेशर गेज लगा दिया और इसको इसके अंदर इंजर्ट कर दिया अब देखते हैं चालू करने के बाद यह क्या पोजिशन है यह देखिए प्रेशर गेज लगाने के बाद में और इसमें प्रेशर देख रहे हैं तो 100 प्रेशर आ रहा है इसका मतलब पॉम्प ठीक है बस इसको पानी नहीं मिल रहा है दोस्तों इसको पान में पानी आ रहा है या नहीं आ रहा है कहीं आ ऐसा तो नहीं कि एस भी खराब है अब मैं इसको एक बर चला करके देखता हूं दोस्तों यह देखिए चला दिया और मैं देख रहा हूं कि यह एस भी के यहीं से ही पानी नहीं पास कर रहा है इसका मतलब इसके फिल्टर चोक है और यह इस भी भी खराब है यहां पर पानी नहीं पानी तो आ रहा है लेकिन यह इस भी नहीं खुल रही है काम नहीं कर रही है यह देखिए मैं चालू कर रहा हूं बंद कर रहा हूं लेकिन यहां से कुछ भी मुटिन नहीं हो रहा है इसका मतलब यह इस भी खराब है और इस इसको पहले हम निकाल लेते हैं पाइप को निकाल एक मुट्टी आहां से अब यह सारा बाहर कर दिया कि अब एक बार यह मेंब्रान की पाइप को हम निकाल करके देख लेते हैं इसमें कितना फोलो आ रहा है इसको चला करके यह देखिए इसके अंदर पूरी तरीके से पानी आ रहा है और हम इसको अगर बंद कर रहे हैं यह देखिए तो इसका जो प्रेशर गेज है वो पूरा सोब दिखा रहा है और इसमें पानी आ रहा है और प्रेशर इसका मतलब प्रेशर ठीक है यह देखिए सबसे पहले सेडिमेंट कार्बन फिल्टर को मैं बाहर में काम ले रहा हूं और इसको जो है यह देखिए इसका प्राइप को बाहर एलगो समय इसको खोलने रहा हूं यह देखिए इसी तरह इधर कभी खोल लेंगा यह देखिए यह खुला और यह पूरी तरह से ऐसा लग रहा है कि चोक हो चुका है देखिए पूरी तरह बंध है यह दोनों तरब से एकदम काला हो चुका है यह देखिए और एकदम बंध है यह फिल्टर से कहीं से भी पानी वह नहीं आ र नया फिट कर दे रहे हैं यहां पर यह दिखिये आयो का निशान यह इस तरफ आए यानि इस तरफ से यह लगएगा और इसको ऐसे देखिए जब आप इसका दूसरा हिस्सा यह यहां पर टाइट कर ले रहे हैं जिसमें अगर आप चाहें तो यहां टेफलोन टेप फोड़ा सा और इसमें लगा सकते हैं बाकि मैं नहीं लगा रहा हूं मैं इसी को यहां टाइट कर दे रहा हूं कि किसी किसी फिल्ट्रों में यह थ्रेड सिस्टम एलबो नहीं आता है पुछ सिस्टम आता है तो हम वह भी लगा सब्सक्राइब देखिए नया बदल गया अब हम इसको मूब कर ले रहे हैं पहले यहां से खोल रहा हूं यह देखिए इसको भी पुछ करके पाइप को यह बाहर निकाला और यह यहां निकाला और आएसे अलो को खोल लिया यह देखिए यह खोल गया और और यह जो है यह फिर भी थोड़ा-थोड़ा चालू है लेकिन यह बंध है इसको भी आ अधेगे आ यह देखिए यह खोल लिए यह भी काला हो चुका यह भी बंद हो चुका पूरी तरह यह भी हमने नया डाल देते हैं यह देखिए इसमें एरो का निशान जो आप देख रहे हैं यह इन साइड है इसे मैंने एक बीडियो में बताया हुगा कि अगर यह इस्टिकर भी नहीं लगा या एरो का निशान नहीं है तब भी आप इसको कैसे फिल्टर को पहचानेंगे तो मेरे चैनल पर जाकर करके आप देख सकते हैं उसमें एक वीडियो है जिसमें मैंने बताया है कि कैसे हम प्रॉट साइड है या देखिए यह टाइट कर लिया और इसमें इसका इसका इसकी एलबो लगा ले रहे हैं यह देखिए पैप को भी पुश कर दिया यह बैठ गई पाएप अब दोस्तों यह देखिए यह मेल लाइन जो पाइप का है इसको मैं यहां से यहां से निकाल ले रहा हूं और इसको वापस अपर जो देखिए यहां पर इंजर्ट कर दे रहा हूं यह देखिए यहां पर इंजर्ट हो गया और अब यह पानी यहां से आना सुरू हो जाएग आप देख सकते हैं अभी पानी इसमें से आने वाला है अब यह दोनों को पहले भर जाने दीजिए फिर देखिए इसमें से पानी आना शुरू हो जाएगा और यह फिल्टर यह देखिए गाइज कितना फुलो के साथ पानी इसमें आ गया काफी तेजिस जो कि पहले बिलकुल मामूली मामूली सा आ रहा था पानी अब यह फुलो के साथ पानी आ गया अब मैं इसको आगे एस भी में इसको इंजर्ट कर दे रहा हूं यह देखिए एस भी में आ गया और अब वहां से आगे जब अब एस भी के बाद पानी अपने आप नहीं जाएगा जब तक हम इसको अन नहीं करेंगे अब यह देखे एक स्क्राइब को अब इसको बिठा देते हैं यह देखिए हमारा यूवी इसके अंदर चला जाएगा यह यूवी इसमें बैठ गया अब उसके बाद यह देखिए दोस्तों इसके अंदर एक और सिस्टम लगा हुआ है यह आप देख सकते हैं यह लगा हुआ है और आटो फिलाश के साथ यह एफर भी लगा है जो 300 CC का है यह एफर देखिए 300 CC का एफर है यह डबल डबल इसमें लगा हुआ है डबल डबल लगाने का मकसद क्या है कि कई बार यह आट फ्लाश खराब हो जाता है तो यह यहां से डायरेक्ट मेंवली यह काम करने लगेगा तो यह मेंवली काम करने के लिए अब मैं देख रहा हूं कि दोस्तों कि यह भी चौक हो कि इसमें पानी का फ्लो काफी कम आ रहा है लेकिन यह जो आट फ्लाश आट फ्लाश तो काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है और देखिए कितना नमक पानी दे रहा है चुंकि इसका फुलो काफी कम आ रहा है तो इसको हमें थोड़ा सा अजिस्ट करना पड़ेगा जैस यह देखिए अब इसको मैं थोड़ा सा अजिस्ट करता हूं यह देखिए खुल गई थोड़ा से इसमें हाथ लगाते हैं यह पूरी तरह से खुल गई और यह देखिए नम से कैसे किस चीज को चेक किया जाता है दोस्तों तो यह वीडियो आपको कैसा लगा आप पानी का फुलो भी देखते हैं मीठा पानी कितना इसमें आ रहा है या नहीं आ रहा है गाइज यह देखिए जो आट फ्लास था आट फ्लास का मुझ तो काफी कम हो चुका है अड़िस् का मुझ किलियर हो गया आप इसको फिट कर दे रहे हैं इसको कि अधर करने के बाद में आप इसमें यह आप यह आप्यार फैरास कर रहा है जब और फैर बंद होता है यह तो 20 सिकंडिक बाद देखते हैं यह काम कर रहा या नहीं कर रहा साइश का यह देखिए अब पूरी तो उतना पानी आ रहा है अब मीठा पानी बढ़ जाएगा यह आना भी तो दोस्तों यह वीडियो काफी लंबी होती जा रही है तो यह कैसा लगा आपको अच्छा लगा तो इसे लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें मैं समझता हूं कि इस वीडियो से आपको काफी और कैसे बिमारियों को पकड़ा जाता है और वो भी आपने समझा यह देखिए दोस्तों इतना कुछ करने के बावजूद इसका वेस्टिज वाटर का फोलो तो ठीक हो गया लेकिन जो फ्रेश पानी का मीठा पानी का जो फोलो है वो अभी भी काफी कम है तो अब इसके लि करने वाले हैं यह देखिए अब इसका मेंबरान मैं खोलने वाला हूं और खोल करके इसको सफाई करूंगा सफाई करके फिर लास्ट में मैं वीडियो दिखाता हूं सफाई करता हुआ मैं नहीं दिखाऊंगा क्योंकि यह वीडियो काफी लंबी हो जाएगी इससे पहले मै मैंने बीडियो डाला हुआ किBen मैंबरां कैसे सफाई करते हैं आपनेकर मेंबरां होाई करते हैं तो इस वीडियो को देख लें और उससे आप सीख सकते हैं मैंबरां कैसे लास धाला हुआ गाल और और मेंब्रान को निकालके मैं एक बड़ दिखा देता हूं, इसकी position क्या हो रखी है और कितना गंदा यह मेंब्रान और रखा है, वो मैं आपको दिखा देता हूं एक बड़, यह देखिए, यह देखिए, एक नोग प्लास या पेटकस की मदद से मेंब्रान को ऐसे हम बाहर निकालेंगे यह देखिए यह मेंबरान के हालत आप देख सकते हैं यह पूरा एकदम काला हो चुका पहले भी यह सफाई हो रखा है लेकिन फिर भी यह एक बार सफाई हो करके चल सकता है